श्री रामकृष्ण देव के उपदेश, वचनामृत, पृष्ठ क्रमांक एक सौ इक्यानवे, परिच्छेद इकतीस। सींती के ब्राह्म समाज में ब्राह्म भक्तों के साथ। संसार में निष्काम कर्म। श्री रामकृष्ण ने श्री वेणीपाल के सींती के बगीचे में शुभागमन किया है। आज सींती के ब्राह्म समाज का छह माही उत्सव है। रविवार, चैत्र पूर्णिमा 22 अप्रैल अठारह तीसरे पहर का समय। अनेक ब्राह्म भक्त उपस्थित हैं। भक्तगण श्री रामकृष्ण को घेर कर दक्षिण के बरामदे में आ बैठे। सायंकाल के बाद आदि समाज के आचार्य श्री बेचाराम उपासना करेंगे। ब्राह्म भक्तगण बीच बीच में श्री रामकृष्ण से प्रश्न कर रहे हैं। ब्राह्म भक्त, महाराज, मुक्ति का उपाय क्या है? श्री रामकृष्ण, उपाय अनुराग, अर्थात उनसे प्रेम करना और प्रार्थना। ब्राह्म भक्त, अनुराग या प्रार्थना? श्री रामकृष्ण, अनुराग पहले, फिर प्रार्थना। श्री रामकृष्ण सुर के साथ गाना गाने लगे, जिसका भावार्थ यह है। हे मन, पुकारने की तरह पुकारो तो देखूँ, श्यामा कैसे रह सकती है। फिर बोले, और सदा ही उनका नाम गुणगान, कीर्तन और प्रार्थना करनी चाहिए। पुराने लोटे को रोज मांझना चाहिए। एक बार मांझने से क्या होगा? और विवेक वैराग्य तथा संसार अनित्य है, यह बुद्धि चाहिए। ब्राह्म भक्त, संसार छोड़ना क्या अच्छा है? श्री रामकृष्ण, सभी के लिए संसार त्याग ठीक नहीं। जिनके भोग का अंत नहीं हुआ, उनसे संसार त्याग नहीं होता। रत्ती भर शराब से क्या मस्ती आती है? ब्राह्म भक्त तो फिर वे लोग क्या संसार करेंगे? श्री रामकृष्ण हाँ वे लोग निष्काम कर्म करने की चेष्टा करें। हाथ में तेल मलकर कटहल छीलें। धनियों के घर में दासियाँ सब काम करती हैं, परंतु मन रहता है अपने निज के घर में। इसी का नाम निष्काम कर्म है। इसी का नाम है मन से त्याग। तुम लोग मन से त्याग करो। संन्यासी बाहर का त्याग और मन का त्याग दोनों ही करे। ब्राह्म भक्त, भोग के अंत का क्या अर्थ है? श्री रामकृष्ण, कामिनी कांचन भोग है। जिस कमरे में इमली का अचार और पानी की सुराही है, उस कमरे में यदि सन्निपात का रोगी रहे तो मुश्किल ही है। रुपया, पैसा, मान, इज़्ज़त, शारीरिक सुख, ये सब भोग एक बार न हो जाने पर, भोग का अंत न होने पर ईश्वर के लिए सभी को व्याकुलता नहीं होती। ब्राह्म भक्त, स्त्री जाति खराब है या हम खराब हैं? श्री रामकृष्ण। विद्यारूपिणी स्त्री भी है और फिर अविद्यारूपिणी स्त्री भी है। विद्यारूपिणी स्त्री भगवान की ओर ले जाती है और अविद्यारूपिणी स्त्री ईश्वर को भुला देती है, संसार में डुबा देती है। उनकी महामाया से यह जगत संसार हुआ है। इस माया के भीतर विद्या माया और अविद्या माया दोनों ही हैं। विद्या माया का आश्रय लेने पर साधु संग की इच्छा, ज्ञान, भक्ति, प्रेम, वैराग्य ये सब होते हैं। पंचभूत तथा इंद्रियों के भोग के विषय अर्थात रूप, रस, गंध, स्पर्श, शब्द, यह सब अविद्या माया है। यह ईश्वर को भुला देती है। ब्राह्म भक्त, अविद्या यदि अज्ञान पैदा करती है तो उन्होंने अविद्या को पैदा क्यों किया? श्री रामकृष्ण, उनकी लीला अंधकार न रहने पर प्रकाश की महिमा समझी नहीं जा सकती। दुख न रहने पर सुख समझा नहीं जा सकता। बुराई का ज्ञान रहने पर ही भलाई का ज्ञान होता है। फिर आम पर छिलका है इसलिए आम बढ़ता है और पकता है। आम जब तैयार हो जाता है, उस समय छिलका फेंक देना पड़ता है। माया रूपी छिलका रहने पर ही धीरे धीरे ब्रह्म ज्ञान होता है। विद्या माया, अविद्या माया आम के छिलके की तरह है, दोनों ही आवश्यक है। ब्राह्म भक्त अच्छा साकार पूजा, मिट्टी से बनाई हुई देवी मूर्ति की पूजा, ये सब क्या ठीक है? श्री रामकृष्ण, तुम लोग साकार नहीं मानते हो, अच्छी बात है। तुम्हारे लिए मूर्ति नहीं, भाव मुख्य है। तुम लोग आकर्षण मात्र को लो, जैसे श्री कृष्ण पर राधा का आकर्षण, प्रेम। साकारवादी जिस प्रकार माँ काली, माँ दुर्गा की पूजा करते हैं, माँ माँ कहकर पुकारते हैं, कितना प्यार करते हैं। तुम लोग इसी भाव को लो। मूर्ति को न भी मानो तो भी कोई बात नहीं है। ब्राह्म भक्त, वैराग्य कैसे होता है और सभी को क्यों नहीं होता? श्री रामकृष्ण, भोग की शांति हुए बिना वैराग्य नहीं होता। छोटे बच्चे को खाना और खिलौना देकर अच्छी तरह से भुलाया जा सकता है, परंतु जब खाना हो गया और खिलौने के साथ खेल भी समाप्त हो गया, तब वह कहता है, माँ के पास जाऊंगा। माँ के पास न ले जाने पर खिलौना पटक देता है और चिल्लाकर रोता है।
ब्राह्म भक्तगण गुरुवाद के विरोधी हैं, इसीलिए ब्राह्म भक्त इस संबंध में चर्चा कर रहे हैं। ब्राह्म भक्त, महाराज, गुरु न होने पर क्या ज्ञान न होगा? श्री रामकृष्ण, सच्चिदानंद ही गुरु है। यदि कोई मनुष्य गुरु के रूप में तुम्हारा चैतन्य जागृत कर दे तो जानो कि सच्चिदानंद ने ही उस रूप को धारण किया है। गुरु मानो सखा है, हाथ पकड़कर ले जाते हैं। भगवान का दर्शन होने पर फिर गुरु शिष्य का ज्ञान नहीं रह जाता। वहाँ बड़ा कठिन स्थान है। वहाँ पर गुरु शिष्यों में साक्षात्कार नहीं होता। इसीलिए जनक ने शुकदेव से कहा था, यदि ब्रह्म ज्ञान चाहते हो तो पहले दक्षिणा दो, क्योंकि ब्रह्म ज्ञान हो जाने पर गुरु शिष्यों में भेद बुद्धि नहीं रहती। जब तक ईश्वर का दर्शन नहीं होता, तभी तक गुरु शिष्य का संबंध रहता है। थोड़ी देर में संध्या हुई। ब्राह्म भक्तों में से कोई कोई श्री रामकृष्ण से कह रहे हैं, शायद अब आपको संध्या करनी होगी। श्री रामकृष्ण, नहीं, ऐसा कुछ नहीं। यह सब पहले पहल एक एक बार कर लेना पड़ता है। उसके बाद फिर अर्घ्य पात्र या नियम आदि की आवश्यकता नहीं रहती। श्री रामकृष्ण तथा आचार्य बेचाराम, वेदांत और ब्रह्म तत्व के प्रसंग में। संध्या के बाद आदि समाज के आचार्य श्री बेचाराम ने वेदी पर बैठकर उपासना की। बीच बीच में ब्राह्म संगीत और उपनिषद का पाठ होने लगा। उपासना के बाद श्री रामकृष्ण के साथ बैठकर आचार्य जी अनेक प्रकार के वार्तालाप कर रहे हैं। श्री रामकृष्ण अच्छा निराकार भी सत्य है और साकार भी सत्य है, आपका क्या मत है? आचार्य जी, निराकार मानो इलेक्ट्रिक करंट है, बिजली का प्रवाह है, आंखों से देखा नहीं जाता परंतु अनुभव किया जाता है। श्री रामकृष्ण हाँ, दोनों ही सत्य है, साकार निराकार दोनों सत्य है। केवल निराकार कहना कैसा है जानते हो? जैसे शहनाई में सात छेद रहते हुए भी एक व्यक्ति केवल पों करता रहता है, परंतु दूसरे को देखो कितनी ही राग रागिनियां बजाता है। उसी प्रकार देखो, साकारवादी ईश्वर का कितने भावों से आस्वाद लेता है, शांत, दास्य, सख्य, वात्सल्य, मधुर, अनेक भावों से। असली बात क्या है जानते हो? किसी भी प्रकार से अमृत के कुंड में गिरना है, चाहे स्तव करके गिरो अथवा कोई धक्का दे दे और तुम जाकर कुंड में गिर पड़ो, परिणाम एक ही होगा, दोनों ही अमर होंगे।
ब्राह्मों के लिए जल और बर्फ़ की उपमा ठीक है। सच्चिदानंद मानो अनंत जल राशि है। महासागर का जल ठंडे देश में स्थान स्थान पर जिस प्रकार बर्फ़ का आकार धारण कर लेता है, उसी प्रकार भक्ति रूपी ठंड से वे सच्चिदानंद भक्त के लिए साकार रूप धारण करते हैं। ऋषियों ने उस अतीन्द्रिय चिन्मय रूप का दर्शन किया था और उनके साथ वार्तालाप किया था। भक्त के प्रेम के शरीर भागवती तनु द्वारा इस चिन्मय रूप का दर्शन होता है। फिर है ब्रह्म अवांग मनस गोचरम। ज्ञान रूपी सूर्य के ताप से साकार बर्फ़ गल जाती है। ब्रह्म ज्ञान के बाद, निर्विकल्प समाधि के बाद, फिर वही अनंत वाक्य मन के अतीत, अरूप, निराकार ब्रह्म। उसका स्वरूप मुख से नहीं कहा जाता, चुप हो जाना पड़ता है। मुख से कहकर अनंत को कौन समझाएगा? पक्षी जितना ही ऊपर उठता है, उसके ऊपर और भी है। आप क्या कहते हैं? आचार्य, जी हाँ, वेदांत में इसी प्रकार की बातें हैं। श्री रामकृष्ण, नमक का पुतला समुद्र नापने गया था। लौटकर फिर उसने खबर न दी। एक मत में है, शुकदेव आदि ने दर्शन स्पर्शन किया था, डुबकी नहीं लगाई थी। मैंने विद्यासागर से कहा था, सब चीज़ें उच्छिष्ट हो गई हैं, परंतु ब्रह्म उच्छिष्ट नहीं हुआ। अर्थात ब्रह्म क्या है, कोई मुँह से नहीं कह सका। मुख से बोलने से ही चीज़ उच्छिष्ट हो जाती है। विद्यासागर विद्वान है, यह सुनकर बहुत खुश हुए। सुना है, केदार के उस तरफ़ बर्फ़ से ढका पहाड़ है। अधिक ऊंचाई पर उठने से फिर लौटना नहीं होता। जो लोग यहाँ जानने के लिए गए हैं कि अधिक ऊंचाई पर क्या है तथा वहाँ जाने पर कैसी स्थिति होती है, उन्होंने फिर लौटकर खबर नहीं दी। उठने से फिर लौटना नहीं होता। जो लोग यहाँ जानने के लिए गए हैं कि अधिक ऊंचाई पर क्या है तथा वहाँ जाने पर कैसी स्थिति होती है, उन्होंने फिर लौटकर खबर नहीं दी। उनका दर्शन होने पर मनुष्य आनंद से विह्वल हो जाता है, चुप हो जाता है। खबर कौन देगा? समझाएगा कौन? सात फाटकों से परे राजा है। प्रत्येक फाटक पर एक एक महा ऐश्वर्यवान पुरुष बैठे हैं। प्रत्येक फाटक में शिष्य पूछ रहा है, क्या यही राजा है? गुरु भी कह रहे हैं, नहीं, नेति नेति। सातवें फाटक पर जाकर जो कुछ देखा, एकदम अवाक रह गए। आनंद से विह्वल हो गए। फिर यहाँ पूछना न पड़ा कि क्या यही राजा है। देखते ही सब संदेह मिट गए। आचार्य, जी हाँ, वेदांत में इसी प्रकार सब लिखा है।
श्री रामकृष्ण, जब वे सृष्टि, स्थिति, प्रलय करते हैं, तब हम उन्हें सगुण ब्रह्म आद्या शक्ति कहते हैं। जब वे तीनों गुणों से अतीत हैं, तब उन्हें निर्गुण ब्रह्म, वाक्य मन के अतीत परब्रह्म कहा जाता है। मनुष्य उनकी माया में पड़कर अपने स्वरूप को भूल जाता है। इस बात को भूल जाता है कि वह अपने पिता के अनंत ऐश्वर्य का अधिकारी है। उनकी माया त्रिगुणमयी है। ये तीनों ही गुण डाकू है। सब कुछ हर लेते हैं, हमारे स्वरूप को भुला देते हैं। सत्व, रज, तम तीन गुण हैं। इनमें से केवल सत्वगुण ही ईश्वर का रास्ता बताता है, परंतु ईश्वर के पास सत्वगुण भी नहीं ले जा सकता। एक धनी जंगल के बीच में से जा रहा था। ऐसे समय तीन डाकुओं ने आकर उसे घेर लिया और उसका सब कुछ छीन लिया। सब कुछ छीन कर एक डाकू ने कहा, अब इसे रखकर क्या करोगे? इसे मार डालो। ऐसा कहकर वह उसे काटने गया। दूसरा डाकू बोला, जान से मत मारो, हाथ पैर बांधकर इसे यहीं पर छोड़ दिया जाए तो फिर यह पुलिस को खबर नहीं दे सकेगा। यह कहकर उसे बांधकर डाकू लोग वहीं छोड़कर चले गए। थोड़ी देर के बाद तीसरा डाकू लौट आया। आकर बोला, खेद है, तुमको बहुत कष्ट हुआ, मैं तुम्हारा बंधन खोले देता हूँ। बंधन खोलने के बाद उस व्यक्ति को साथ लेकर डाकू रास्ता दिखाता हुआ चलने लगा। सरकारी रास्ते के पास आकर उसने कहा, इस रास्ते से चले जाओ, अब तुम सहज ही अपने घर जा सकोगे। उस व्यक्ति ने कहा, यह क्या महाशय, आप भी चलिए, आपने मेरा कितना उपकार किया, हमारे घर पर चलने से हम कितने आनंदित होंगे। डाकू ने कहा, नहीं, मेरे वहाँ जाने पर छुटकारे का उपाय नहीं, पुलिस पकड़ लेगी। यह कहकर रास्ता बताकर वहाँ लौट गया। पहला डाकू तमोगुण है, जिसने कहा था, इसे रखकर क्या करोगे, मार डालो। तमोगुण से विनाश होता है। दूसरा डाकू रजोगुण है। रजोगुण से मनुष्य संसार में आबद्ध होता है, अनेकानेक कार्यों में जकड़ जाता है। रजोगुण ईश्वर को भुला देता है। सत्वगुण ही केवल ईश्वर का रास्ता बताता है। दया, धर्म, भक्ति, यह सब सत्वगुण से उत्पन्न होते हैं। सत्वगुण मानो अंतिम सीढ़ी है, उसके बाद ही है छत। मनुष्य का धाम है परब्रह्म। त्रिगुणातीत न होने पर ब्रह्म ज्ञान नहीं होता।
आचार्य अच्छा हुआ, ये सब बड़ी अच्छी बातें हुई। श्री रामकृष्ण हँसते हुए, भक्त का स्वभाव क्या है जानते हो? मैं कहूँ, तुम सुनो, तुम कहो, मैं सुनूं। तुम लोग आचार्य हो, कितने लोगों को शिक्षा दे रहे हो। तुम लोग जहाज़ हो, हम तो हैं मछुओं की छोटी नैया। सभी हंस पड़े।